अंत्रिच एक ऐसा जगा है जहां जिरो ग्रैविटी रहती है यानि हर चीज हवा में तेरते रहती है अब तो पिथीवी से अंत्रिच में अंत्रिच यात्रियों का आना जाना तो लगा रहता है पिथीवी से बहुत से एस्टरनौट अंत्रिच में जा चुके हैं जहां वो इ नीचे की स्टास से जुड़ा हूँ नहीं रहता है वोग हवा में तेरते रहते रहे लेकिन कशें आपने कवी सोचा है आगर वह सोच लेक का केसी करते होगे गानि अगर सब्स्यां Hindus करते जाने आने लगी तो ट्वाइलेट की खाज विवस्ता की गई और जीरो ग्रैवेटी के अधार पर बनाया गया इन ट्वाइलेट का अब इस्पेस में इस्तमाल किया जाता था आपको बता दें कि यूरीन और सौच के लिए अलग-अलग ट्वाइलेट होता है यूरीन को कच्ड़े को एक बैग या थैला में भर जाता है जब इसका वजन दो टन का हो जाता है तो इसे बीना ड्राइवर वाली खास इस्पेसिप में लाद दिया जाता है इसके बाद इसे वापस धरती की तरफ भेजा जाता है धरती के ग्रैविटी फोड से पैदा हुए घरसन से साड़ा कूडा जलकल राख हो जाता है इसमें यंतरिच यात्रियों का मल भी यानि सौच भी होता है इसी तरह से यंतरिच यातियों के कपड़े भी जला दिये जाते हैं क्योंकि इस पेस में धुलाए का कोई खास जुगार नहीं होता है आसा करता हूँ ये जनकारी आपको मिस ना करें तो मिलते हैं किसी और जनकारी वाली वीडियो में तब तक के लिए बाई